अब आइए हम यहाँ पे Folate deficiency की बात करने से पहले सबसे पहले हम यहाँ पे ये मैकेनिज्म देख लेते हैं। तो ये Folate deficiency और ये और इसके सारी डिटेल हमारे लिए आसान हो जाएगा बिल्कुल, ठीक है। बस इसको यहाँ पे समझ लीजिए, इसी को समझ के हम यहाँ पे थ्योरी को याद कर लेंगे, ठीक है। बस यहाँ समझना है, याद इसको करना है। तो देखिए हम डाइट में क्या लेते हैं, तो डाइट में हम जो एनिमल प्रोटीन लेते हैं ना, उसमें ये देखिए ये हमने बना रखा है ब्लू वाला, ये बी ट्वेल्व है। डाइट में जो हम प्रोटीन लेते हैं इसमें एनिमल की जो प्रोटीन होती है इसमें विटामिन बी ट्वेल्व होता है। और ये जो फॉलिक एसिड होता है ना, ये ग्रीन लीफी वेजिटेबल में प्रेजेंट होता है और ये पॉलीग्लूटामेट के फॉर्म में होता है। इस वजह से देखिए हमने इसको ग्रीन बना रखा है, ठीक है। तो ये प्रोटीन में प्रेजेंट होगा और वो भी डाइटरी प्रोटीन जो होती है एनिमल मीट वगैरह में प्रेजेंट होता है और ये ग्रीन लीफी वेजिटेबल में प्रेजेंट होता है। तो इसको हम डाइट में लिए और हमारे सलाइवा से आर बाइंडर प्रोटीन सिक्रेट होती है, ठीक है। तो आर बाइंडर हमारे सलाइवा से सिक्रेट हुआ और ये हम डाइट में लिए, ठीक है। तो देखिए हम यहाँ पे सबसे पहले इसको लेके चलते हैं विटामिन बी ट्वेल्व को। तो देखिए विटामिन बी ट्वेल्व जब यहाँ से आया तो यहाँ पे आया, देखिए ये जो प्रोटीन में बाइंड है, ठीक है, एनिमल की जो प्रोटीन है मीट में प्रोटीन, उसमें बी ट्वेल्व प्रेजेंट है। ये यहाँ से आ गया स्टमक में। स्टमक में देखिए यहाँ पे पैराइटल सेल प्रेजेंट होते हैं और चीफ सेल प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो पैराइटल सेल और चीफ सेल तो देखिए क्या करते हैं, पैराइटल सेल सिक्रेट करता है एच सी एल और इंट्रिंसिक फैक्टर, और ये चीफ सेल जो होता है ये पेप्सिनोजन का सिक्रेशन करता है, ठीक है। तो ये एच सी एल जो होता है ये इस पेप्सिनोजन को कन्वर्ट कर देता है पेप्सिन में, ठीक है। ये हो गया। अब देखिए ये पेप्सिन का काम क्या होता है, ये पेप्सिन ना, ये जो एनिमल की प्रोटीन आई थी ना, इस प्रोटीन का ब्रेकडाउन कर देता है और इस प्रोटीन का जब ब्रेकडाउन कर देगा तो यहाँ पे देखिए बी ट्वेल्व फ्री हो गया। अब जब बी ट्वेल्व फ्री हो गया ना, तो देखिए क्या हुआ कि यहाँ से आर बाइंडर जो सलाइवा में हमारे आया था, सलाइवा से सिक्रेट हुआ था, ये यहाँ पे आया। अब जब ये बी ट्वेल्व यहाँ पे फ्री हुआ, फौरन ये आर बाइंडर प्रोटीन जो है ये इसको बाइंड कर लिया, ठीक है। तो देखिए विटामिन बी ट्वेल्व यहाँ फ्री होते ही फौरन आर बाइंडर के अंडर में आ गया, आर बाइंडर इसको कंट्रोल कर लिया। अब आर बाइंडर यहाँ पे है और ये देखिए ये इंट्रिंसिक फैक्टर ये हमारे पैराइटल सेल से सिक्रेट हुआ, ये दोनों चले जाएंगे यहाँ ड्यूडेनम में, ठीक है। तो ड्यूडेनम में देखिए पेनक्रियाज यहाँ पे है और ये पेनक्रियाज पेनक्रियाटिक प्रोटीएज को एक्टिवेट करेगी और ये पेनक्रियाटिक प्रोटीएज ये देखिए आर बाइंडर जो यहाँ तक आया था ना, इसको कट कर देगी और इसको डिग्रेड कर देगी। और जब इसको डिग्रेड कर देगी तो ये जो हमारा बी ट्वेल्व यहाँ आर बाइंडर में कैप्चर हो गया था, ये आर बाइंडर से ये अब बच गया, ठीक है, अलग हो गया। देखिए बी ट्वेल्व अलग हो गया। अब जब बी ट्वेल्व अलग हो गया और यहाँ से देखिए इंट्रिंसिक फैक्टर आया, अब यहाँ पे ड्यूडेनम में ये बी ट्वेल्व इस इंट्रिंसिक फैक्टर से बाइंड कर जाएगा, ठीक है। अब यहाँ इंट्रिंसिक फैक्टर से बाइंड किया और बाइंड करके फिर ये आगे चला जाएगा। देखिए ये जेजुनम में पहुंचा और जेजुनम के बाद ये देखिए इस तरह से ये पहुंच जाएगा टर्मिनल इलियम में। और टर्मिनल इलियम पे यहाँ पे देखिए जो सेल प्रेजेंट होते हैं इस पे ये देखिए इंट्रिंसिक फैक्टर के रिसेप्टर प्रेजेंट है। ये देखिए हमने बनाया, ये रिसेप्टर है इंट्रिंसिक फैक्टर का, और इस रिसेप्टर से जब ये बाइंड करेगा तो ये पूरा जो है एंडोसाइटोस हो जाएगी, पूरा मॉलिक्यूल अंदर चला जाएगा। और जब पूरा मॉलिक्यूल अंदर जाएगा ना, तो यहाँ पे देखिए अब जब अंदर चला गया तो ये बी ट्वेल्व देखिए इसका सिर्फ इस्तेमाल किया, ठीक है, बस इस्तेमाल किया, इस्तेमाल करने के बाद अपने घर में आया, फौरन इसको छोड़ दिया और अब आज़ाद हो गया। और जब यहाँ पे आज़ाद हुआ ना, तो यहाँ पे देखिए ये ट्रांसकोबालामाइन टू यहाँ प्रेजेंट होता है और ट्रांसकोबालामाइन टू से ये विटामिन बी ट्वेल्व ये अब बाइंड कर लिया और इससे बाइंड करने के बाद ये चला गया हमारे ब्लड सर्कुलेशन में और ब्लड सर्कुलेशन से फिर ये देखिए ये चला जाता है लीवर में, यहाँ पे स्टोर रहता है पाँच से छः साल तक और ज़रूरत पड़ती है तो ये टारगेट टिश्यू में जाता है और वहाँ पे इसके रिसेप्टर होते हैं और वहाँ पे वर्क होता है। अभी आगे कैसे वर्क होता है हम बताते हैं। तो ये देखिए हम यहाँ से लेके यहाँ तक बी ट्वेल्व को पहुँचा दिए, ठीक है। ये पूरा मैकेनिज्म हम बता दिए कि यहाँ से आता है एनिमल प्रोटीन के ज़रिए और यहाँ पे आके ये जो है पेप्सिन इस एनिमल प्रोटीन को ब्रेक डाउन कर देता है और ये फ्री हो जाता है। फिर आर बाइंडर इससे बाइंड कर लेता है, आर बाइंडर यहाँ पे आता है और यहाँ पे पेनक्रियाटिक प्रोटीएज इसका ब्रेक डाउन कर देता है और जब पेनक्रियाटिक प्रोटीएज इसका ब्रेक डाउन करता है तो ये फिर ये इंट्रिंसिक फैक्टर जो यहाँ से आया था इससे बाइंड कर लेता है और ये फिर चला जाता है टर्मिनल इलियम में और टर्मिनल इलियम में इसके रिसेप्टर होते हैं जिसकी वजह से ये एंडोसाइटोस हो जाता है और इसके अंदर पहुँचते ही इंट्रिंसिक फैक्टर से अलग हो जाता है और अलग होकर ट्रांसकोबालामाइन टू से बाइंड होता है और फिर ट्रांसकोबालामाइन टू से जब बाइंड करके ये अंदर जाएगा तो यहाँ से फिर ये लीवर में जाके स्टोर होगा पाँच से छः साल तक के लिए, ये टारगेट टिश्यू में चला जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा बी ट्वेल्व। अब देखिए फॉलिक एसिड क्या होता है। तो फॉलिक एसिड देखिए पॉलीग्लूटामेट फॉर्म में होता है, ये बहुत आसान है। देखिए पॉलीग्लूटामेट फॉर्म में होता है, ये डाइट से आया सीधा, ये देखिए यहाँ आ गया ड्यूडेनम में और ड्यूडेनम के बाद ये देखिए आ गया जेजुनम में और जेजुनम में जो सेल प्रेजेंट होते हैं ना, यहाँ पे देखिए ये पॉलीग्लूटामेट के फॉर्म में है और यहाँ पे एंजाइम प्रेजेंट होता है कॉन्जुगेट प्रोटीन। ये कॉन्जुगेट प्रोटीन इस पॉलीग्लूटामेट को मोनोग्लूटामेट में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। अब ये मोनोग्लूटामेट यहाँ जेजुनम में एब्जॉर्ब हो जाता है और जेजुनम में फिर ये देखिए इसका मिथाइलेशन हो जाता है ताकि ये जो है फैट सॉल्यूबल हो जाए, ठीक है। तो मिथाइलेशन हो गया। अब इसको हम बोल दिए मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट, ठीक है। अब ये देखिए मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट ये चला जाएगा हमारे ब्लड सर्कुलेशन में और ब्लड सर्कुलेशन से ये देखिए ये लीवर में जाता है और यहाँ पे दो से तीन महीना ये स्टोर हो सकता है और ज़रूरत के हिसाब से ये सर्कुलेशन में आके इधर भी जाएगा, ठीक है। तो ये डायरेक्ट यहाँ भी जा सकता है, यहाँ भी जा सकता है, ठीक है। तो ये इसके स्टोरेज फॉर्म है और यहाँ पे यूज़ होता है। तो मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट देखिए यहाँ आ गया, ठीक। तो अब देखिए हमारे पास ये देखिए यहाँ से बी ट्वेल्व भी ये इस तरह से आया, यहाँ होते हुए यहाँ पहुँच गया और यहाँ टारगेट टिश्यू में पहुँच गया और ये देखिए फॉलिक एसिड भी यहाँ से आते हुए ऐसे ऐसे ये टारगेट टिश्यू में पहुँच गया। अब टारगेट टिश्यू में देखिए क्या होता है, तो देखिए टारगेट टिश्यू में ये रिएक्शन है, ठीक है। तो ये हम होमोसिस्टिनुरिया के टॉपिक से ये देखिए पूरे रिएक्शन उठा के लाए इसी बुक से। तो होमोसिस्टिनुरिया में आप जाके देखेंगे तो ये और ज़्यादा डिटेल में है, ठीक है। यहाँ से हमारा जो मेन मकसद था उसको हमने यहाँ पे पुट किया है। तो बहरहाल इसी रिएक्शन को किया है। तो देखिए यहाँ से हमारे पास आया मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट और ये देखिए मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट यहाँ पहुँच गया और बी ट्वेल्व देखिए ये यहाँ से पहुँच गया यहाँ बी ट्वेल्व, ठीक है। तो देखिए दोनों पहुँच गए। अब दोनों का रोल क्या होता है, तो यहाँ पे देखिए एक एंजाइम प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं मिथाइल ट्रांसफरेज, ठीक है। तो ये मिथाइल ट्रांसफरेज का काम क्या होता है कि ये यहाँ पे देखिए ये जो मिथाइल है ना इसको उठा के इसको दे देता है। देखिए जो बी ट्वेल्व हमारा है इसका मिथाइलेशन नहीं हुआ, तो ये मिथाइल ट्रांसफरेज क्या करेगा, इस मिथाइल ट्रांसफरेज के जरिए ये जो हमारा सी एच थ्री है ना ये चला जाएगा बी ट्वेल्व पे। तो देखिए ये मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट अब सिर्फ टेट्राहाइड्रोफोलेट बचा और ये बी ट्वेल्व जो था अब देखिए मिथाइल बी ट्वेल्व बन गया, ठीक है। देखिए मिथाइलेट हो गया। अब उसके बाद ये अब मिथाइल बी ट्वेल्व क्या करता है, यहाँ पे देखिए होमोसिस्टीन प्रेजेंट होता है और ये होमोसिस्टीन जो होता है ये बनना चाहता है मिथियोनिन, ठीक है। और यहाँ पे एक एंजाइम होता है मिथियोनिन सिंथेज। अब ये मिथियोनिन सिंथेज इसको इसमें कन्वर्ट करना चाहता है, लेकिन यहाँ पे जो है सी एच थ्री की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो अब ये सी एच थ्री कहाँ से आया, तो देखिए बी ट्वेल्व से जो सी एच थ्री था ये इसको लेके इसको दे दिया, तो अब देखिए ये बी ट्वेल्व फिर से फ्री हो गया, ठीक है। ये पूरी रिएक्शन समझ में आ गई यहाँ तक कि ये जो मिथाइल टेट्राहाइड्रोफोलेट था यहाँ एब्जॉर्ब हुआ और यहाँ से हमारा बी ट्वेल्व एब्जॉर्ब हुआ और ये देखिए इन दोनों के बीच में रिएक्शन हुई, तो ये मिथाइल ग्रुप जो था वो चला गया बी ट्वेल्व पे, इस पे, और फिर ये बी ट्वेल्व से फिर ये होमोसिस्टीन पे चला गया और होमोसिस्टीन मिथियोनिन बन गया, ठीक है। तो अभी क्या रोल है देखिए हम आगे बताते हैं कैसे कैसे होता है, पूरा देखिए, पूरा बिल्कुल समझ में आ जाएगा। अब देखिए ये, ये इधर चला गया और यहाँ पे देखिए टेट्राहाइड्रोफोलेट का अब क्या काम रहा। टेट्राहाइड्रोफोलेट देखिए क्या करता है, टेट्राहाइड्रोफोलेट कई रिएक्शन के बाद ना ये मिथिलीन टेट्राहाइड्रोफोलेट में बन जाता है, ठीक है, मिथिलीन टेट्राहाइड्रोफोलेट में कन्वर्ट हो जाता है। ये देखिए मिथिलीन टेट्राहाइड्रोफोलेट ये डीऑक्सी यूरिडीन मोनोफॉस्फेट को कन्वर्ट कर देता है डीऑक्सी थाइमिडीन मोनोफॉस्फेट में, ठीक है। तो देखिए मिथिलीन टेट्राहाइड्रोफोलेट यहाँ पे इंजाइम वर्क करता है थाइमिडाइलेट सिंथेज, ठीक है। तो थाइमिडाइलेट सिंथेज इस मिथिलीन टेट्राहाइड्रोफोलेट को कन्वर्ट कर देता है डाईहाइड्रोटेट्राफोलेट में और ये डीऑक्सी यूरिडीन मोनोफॉस्फेट को कन्वर्ट कर देता है डीऑक्सी थाइमिडीन मोनोफॉस्फेट में, ठीक है। तो ये अब हो गया। अब ये देखिए डीऑक्सी थाइमिडीन मोनोफॉस्फेट का क्या रोल होता है, तो ये थाइमिन का फॉर्मेशन करता है। और थाइमिन देखिए क्या करता है, यहाँ देखिए जब डीएनए का रेप्लिकेशन होता है तो यहाँ पे देखिए एडिनिन के साथ थाइमिन बाइंड करता है, ठीक है। तो थाइमिन यहीं से आता है, डीऑक्सी थाइमिडीन मोनोफॉस्फेट से थाइमिन बनता है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ से हमारा मेन मकसद यहाँ तक आना था, तो यहाँ तक आ गया, ठीक है। अब थाइमिडीन मोनोफॉस्फेट बन गया। अब इसके जरिए जब डीएनए से रेप्लिकेशन होगा तो जब ये बनेगा ना, थाइमिन बनेगा तभी डीएनए का मैचुरेशन होगा, और थाइमिन नहीं बनेगा तो डीएनए का मैचुरेशन कैसे होगा, ठीक है। इस वजह से डीएनए का जो मैचुरेशन होता है वो डिले हो जाता है। तो बी ट्वेल्व, यहाँ पे देखिए बी ट्वेल्व भी रोल प्ले कर रहा है, देखिए बी ट्वेल्व और फॉलिक एसिड दोनों रोल प्ले कर रहे हैं, ठीक है। तो दोनों की डिफिशिएंसी की वजह से यहाँ पे डीएनए मैचुरेशन में हमको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो यही चीज़ जो यहाँ पे पहली लाइन में बताई गई थी कि इंपेयर डीएनए सिंथेसिस, तो डीएनए सिंथेसिस इंपेयर हो गई, तो यहाँ से इसको रिलेट किया, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए इसमें आरएनए सिंथेसिस प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करेगी। क्यों आरएनए सिंथेसिस प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करेगी? क्योंकि यहाँ पे थाइमिन में हमको प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, और जब हमको मालूम है कि डीएनए से आरएनए बनता है यानी रेप्लिकेशन जब होता है तो यहाँ पे एडिनिन के साथ यूरासिल आता है, ठीक है। और जब यूरासिल आएगा तो हमको कोई परेशानी देखने को मिलेगी नहीं, क्योंकि यहाँ पे डीऑक्सी थाइमिडीन मोनोफॉस्फेट थाइमिन का फॉर्मेशन करता है, यूरासिल का नहीं। इस वजह से आरएनए सिंथेसिस में हमको प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगी। इसी वजह से जो साइटोप्लाज्मिक मैचुरेशन है ना, ये साइटोप्लाज्मिक मैचुरेशन आसानी से हमको देखने को मिलेगा। तो इन सब चीज़ों में क्या होगी, तो जब डीएनए प्रॉपर नहीं सिंथेसिस होगा, डीएनए सिंथेसिस लेट होगी, तो यहाँ से देखिए डीएनए नहीं बन पा रहा है, लेकिन एमआरएनए बनेगा, और एमआरएनए बनेगा तो यहाँ पे इसकी साइज, यहाँ पे जो प्रोटीन होंगी वो ज़्यादा होंगी, इसी वजह से इसकी साइज बड़ी हो जाएगी, ठीक है। ये चीज़ यहाँ बताई दी गई।
और ये हो गया। और उसके बाद फिर यहाँ पे देखिए जब ये सब की डिफिशियंसी हो जाएगी तो क्या होगा, ये वाली रिएक्शन नहीं होगी, इसकी वजह से होमोसिस्टीन बढ़ जाएगा और मिथियोनिन कम हो जाएगा। अभी इसका क्या रोल है आगे हम बात करेंगे, ठीक। यहाँ तक पूरा क्लियर हो गया। अब देखिए यहाँ से हम बात करते हैं Folate deficiency में। तो Folate deficiency में क्या होता है, कॉज सबसे पहले बात की गई माल न्यूट्रिशन। तो Folate deficiency के कॉज में माल न्यूट्रिशन है, जैसे क्रोनिक अल्कोहल ओवर यूज़, ठीक है, क्रोनिक अल्कोहल ओवर यूज़ है तो इसकी वजह से माल एब्जॉर्प्शन है, तो यहाँ पे भी अल्कोहल की वजह से फॉलिक एसिड का एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा, ठीक है, Folate deficiency देखने को मिलेगी। और कुछ ड्रग्स हैं जैसे मिथोट्रॉक्सेट है, ट्राईमेथोप्रिम है और फिनाइटोइन है, ये भी Folate deficiency कॉज कराती हैं। और या तो रिक्वायरमेंट बढ़ जाए, जैसे हीमोलिटिक एनीमिया, तो हीमोलिटिक एनीमिया में क्या होगा, जब आरबीसी का ओवर ब्रेकडाउन होगा तो ज़्यादा फॉलिक एसिड की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है, तो इसमें रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, इसमें भी Folate deficiency देखने को मिल सकती है। या प्रेगनेंसी में Folate deficiency हमको देखने को मिल सकती है, क्योंकि प्रेगनेंसी में इसकी रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है। तो ये चीज़ हो गए। अब यहाँ पे देखिए सिम्टम क्या देखने को मिलेंगे, ये साइन, तो देखिए इंक्रीज होमोसिस्टीन, देखिए ये बढ़ जाएगा, ठीक है, ये तो बढ़ गया, होमोसिस्टीन बढ़ जाएगा। नॉर्मल मिथाइल मेलोनिक एसिड, तो मिथाइल मेलोनिक एसिड ये नॉर्मल रहेगा। यहाँ पे देखिए ये क्या बताना चाह रहे हैं, यहाँ पे हम ये बताएँ, ये देखिए ये हमारे ये जो प्रोटीन मेटाबॉलिज्म होता है ना, तो देखिए यहाँ पे वैलिन और चैन फैटी एसिड या मिथियोनिन, आइसोलिसिन, थ्रियोनिन, ये सारे ब्रेकडाउन होते हैं प्रोपियोनेट में। फिर ये प्रोपियोनेट देखिए ये प्रोपियोनाइल को ए में कन्वर्ट होता है, और ये प्रोपियोनाइल को ए देखिए यहाँ पे प्रोपियोनाइल कार्बोक्सिलेज एंजाइम प्रेजेंट होता है, और ये इसको कन्वर्ट करता है मिथाइल मेलानाइल को ए में, और ये मिथाइल मेलानाइल को ए ये कन्वर्ट होता है सक्सिनाइल को ए में, और सक्सिनाइल को ए हमको मालूम है कि ये टीसीए साइकिल में भी जाता है और हीम सिंथेसिस में भी जाता है, ठीक है, तो ये दोनों में जाता है। अब यहाँ पे परेशानी क्या आती है कि जब बी ट्वेल्व की डिफिशियंसी होती है ना, ये मिथाइल मेलानाइल को ए जो है ये बी ट्वेल्व डिपेंडेंट होता है, और जब बी ट्वेल्व की डिफिशियंसी होती है, ठीक है, तो ये मिथाइल मेलानाइल को ए ये वर्क नहीं करता, ठीक है, मिथाइल मेलानाइल को ए म्यूटेज ये वर्क नहीं करेगा, जिसकी वजह से ये बढ़ जाएगा और ये बढ़ जाएगा, और ये जब बढ़ेगा तो मैलेट का फॉर्मेशन करेगा, और ये जब बढ़ेगा तो देखिए प्रोपियोनेट का फॉर्मेशन करेगा, ठीक है, तो प्रोपियोनेट, तो मैलेट और प्रोपियोनेट का फॉर्मेशन होगा, और ये दोनों क्या करते हैं ना, जब ये दोनों बढ़ते हैं तो ये डीमाइलिनेशन ऑफ द न्यूरॉन करते हैं, ये और ये दोनों। इस वजह से बी ट्वेल्व की डिफिशियंसी में ये एंजाइम नहीं वर्क करेगा, ये बढ़ जाएगा और ये बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से डीमाइलिनेशन ऑफ द न्यूरॉन देखने को मिलेगा और हमको न्यूरोलॉजिकल सिम्टम देखने को मिलेगा, ठीक है। लेकिन ये सिर्फ हमको बी ट्वेल्व डिफिशियंसी में देखने को मिलेगा, बी नाइन डिफिशियंसी या Folate deficiency में नहीं देखने को मिलेगा। वही यहाँ पे बताया गया कि देखिए होमोसिस्टीन तो बढ़ जाएगा, ये देखिए ये होमोसिस्टीन ये बढ़ गया, लेकिन नॉर्मल मिथाइल मेलोनिक एसिड, ये देखिए ये मिथाइल मेलोनिक एसिड जो है ये देखिए ये इसका लेवल नॉर्मल रहेगा, क्योंकि ये बी ट्वेल्व डिपेंडेंट है ये एंजाइम, ना कि बी नाइन। बी नाइन हम Folate को बोलते हैं, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये चीज़ हो गई।
और नो न्यूरोलॉजिक सिम्टम्स, देखिए इसको हाईलाइट किया गया है कि कोई भी न्यूरोलॉजिक सिम्टम नहीं देखने को मिलेगा। वही हम यहाँ पे बताएँ कि ये जब एक्युमुलेट होगा ना ये दोनों, तो न्यूरोलॉजिकल सिम्टम देखने को मिलेंगे, लेकिन ये बी ट्वेल्व डिफिशियंसी में एक्युमुलेट होते हैं। इस वजह से बी ट्वेल्व डिफिशियंसी में हमको न्यूरोलॉजिकल सिम्टम देखने को मिलेंगे, बी नाइन में हमको न्यूरोलॉजिकल सिम्टम नहीं देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो यही यहाँ बताया गया कि इंक्रीज होमोसिस्टीन, होमोसिस्टीन बढ़ जाएगा, नॉर्मल मिथाइल मेलोनिक एसिड, तो मिथाइल मेलोनिक एसिड जो है ये नॉर्मल रहेगा और कोई भी न्यूरोलॉजिकल सिम्टम नहीं देखने को मिलेंगे, जबकि बी ट्वेल्व डिफिशियंसी में हमको न्यूरोलॉजिकल सिम्टम देखने को मिलते हैं, ठीक। तो ये Folate deficiency क्लियर हो गया, ठीक। अब हम बात करते हैं विटामिन बी ट्वेल्व या कोबालामाइन डिफिशियंसी की।